जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों मैं आप लोग के लिए REASONING का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर आया हूँ। देखिए, ये परीक्षा में बार बार पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न है। या SSC CGL, SSC CHSL, RRB, group D, CRPF तथा सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए देर न करते हुए हम शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने के पहले आपसे मेरा एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर लें, और दोस्तों वीडियो को जरूर से जरूर शेयर कर दें। तो देखिए आपका पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है आपका, एक मिनट दोस्तों, आपका पहला प्रश्न है, दिए गए आकृति में विषम शब्द का चुन करके अलग करें। तो इस तरह के प्रश्न में आपको ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं दोस्तों, बस ऐसा कीजिए आप, अगर इस तरह से लेते हैं, एम, एम तेरह में आता है, ये तेरह में आता है, ये तेईस में आता है, ये पाँच में आता है और ये बीस में आता है। अगर इसको देखिए बराबर नहीं आता, अगर जोड़ के भी कीजिएगा तो तीन एक चार हो जा रहा है, ये दो तीन पाँच हो जा रहा है, यहाँ पाँच हो जा रहा है, ये दो हो रहा है। तो इस तरह से, से आपका नहीं बनेगा। तो थोड़ा सा दिमाग लगाइए, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं। इसका लाइनिंग गिनिए, इसमें एक दो तीन चार, ये जो है सो चार लाइन से मिलकर बना है। अब इसको हम गिनते हैं, एक दो तीन चार, ये भी चार लाइन से मिलकर के बना है। इसको गिनते हैं ई को, एक दो तीन और ये चार, तो ई भी कितने लाइन से मिलकर के बना है, चार लाइन से मिल, मिलकर बना है। और टी को गिनते हैं एक और दो, तो टी जो है सो दो लाइन से मिलकर बना है। तो बोला है विषम शब्द को चुन करके अलग कीजिए, तो विषम शब्द कौन सा हुआ, तो टी। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो डी नंबर हो जाएगा, यानी टी। टी जो है सो दो लाइन से मिलकर के बना है और बाकी जस्ट सारे के सारे चार लाइन से मिलकर बने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और दूसरे प्रश्न को देखते हैं हम लोग। दूसरा प्रश्न है आपका, दिए गए विकल्पों में असंगत को चुन करके उत्तर दें। देखिए इस तरह का भी प्रश्न में आपको ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, बस थोड़ा सा आप ऐसा कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए और खुद बनाने का कोशिश कीजिए कि आपसे बनता है या नहीं बनता है। चलिए आप लोग देख लिए होंगे, अब मैं बता रहा हूं। देखिए तीन और छः है, दो और सात है, तो हम जोड़ के देखते हैं, तीन प्लस छः बराबर नौ आया। फिर अगर हम दो प्लस सात को जोड़ते हैं तो हमारा ये नौ आया। ये दोनों जो है सो हमारा बराबर आ रहा है, दोनों कॉलम बराबर आ रहा है। अब हम बी में देखते हैं, इसमें देखते हैं, तो बी में जोड़ते हैं तो दो प्लस नौ बराबर ग्यारह आया, आठ प्लस दो बराबर ये दस आया। अब हम सी को देखते हैं।
ये ए हो गया, ये बी और ये सी। सी को अब हम देखते हैं तो दो प्लस तीन बराबर पाँच आया और एक प्लस चार जोड़ते हैं तो पाँच आया, ये भी बराबर आया दोस्तों। अगर डी को देखते हैं हम, डी को अगर जोड़ते हैं तो एक प्लस आठ बराबर नौ और चार प्लस पाँच बराबर नौ। ये देखिए सारे के सारे बराबर आ रहे हैं, ये भी बराबर आया, ये भी बराबर आया, ये भी बराबर आया, तो कौन बराबर नहीं आया? तो ये दस और ग्यारह आ गया, ये बी नंबर। तो असंगत कौन हुआ? तो बी नंबर। तो सही आंसर इसका क्या है? तो बी नंबर है दोस्तों। इस तरह प्रश्न में आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। तीसरा प्रश्न आपका, निम्नलिखित विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या को चुनें। देखिए इस तरह का जब भी प्रश्न है तो आप ज़्यादा मत सोचिए। पहला देखिए कि बड़ा अंक कहाँ है, तो बड़ा अंक इसमें यहाँ पर है, इसमें यहाँ पर है और इसमें यहाँ, तो इस तरह बनेगा नहीं। थोड़ा सा आप ऐसा कीजिए, अब इस रो को देखिए, इस कॉलम को देखिए, क्वेश्चन मार्क इस लाइन में है, अगर इधर से देखते हैं तो इस लाइन में है। तो क्या करें कि हमारा क्वेश्चन मार्क की जगह सही आंसर आ जाए। तो ऐसा करते हैं हम इधर से जोड़ के देखते हैं, छः और तीन नौ होता है या आठ होता है, या पूरा जोड़ के देखते हैं, छः तीन नौ, नौ और आठ सत्रह होता है। अगर इस तरह जोड़ते हैं आठ पाँच तेरह, तेरह चार सत्रह होता है। चलिए इस तरह भी ठीक हो जाता है। फिर इसको भी जोड़ के देखते हैं, सात चार ग्यारह, और ग्यारह में छः जोड़ेंगे, ग्यारह में छः जोड़ देंगे तो हमारा सत्रह हो जाएगा। चलिए ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। चौथे प्रश्न को देखते हैं हम लोग। चौथा प्रश्न आपका बोल रहा है कि नयन, नयन पूरब की ओर एक किलोमीटर चलता है, एक चौराहे पर वह दाहिना मुड़ जाता है और अस्पताल पहुंचने के लिए 500 मीटर चला। नयन की आरंभिक स्थिति से अस्पताल किस दिशा में है? नयन एक लड़का है, आप इसमें आपको जानना पड़ेगा, ये आप लोग सभी को जानते होंगे। ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूरब है और ये पश्चिम है, आप लोग सभी को जानते हैं। नयन पूरब की ओर एक किलोमीटर चलता है, तो यहाँ से चला, पूरब की ओर चला एक किलोमीटर, एक किलोमीटर चलता है और एक चौराहा है, मान लिया जाए कि यहाँ चौराहा है और एक चौराहे पर दहना मुड़ जाता है। देखिए यहाँ बोल रहा है दहना मुड़ जाता है, तो दहना मुड़ गए और मुड़ जाता है और अस्पताल पहुंचने के लिए 500 मीटर चलता है। यहाँ अस्पताल है मान लीजिए, और ये 500 मीटर यहाँ चौराहा से चला, 500 मीटर चला चला। अब नयन की आरंभिक स्थिति से अस्पताल किस दिशा में है सो पूछ रहा है। तो नयन तो पहले यहाँ पर था, नयन यहाँ पर था, तो बोला आरएम की स्थिति से अस्पताल किस दिशा में है, तो यहाँ से शुरू किया तो यहाँ से ये इस दिशा में है। अब जब भी इस तरह का प्रश्न है तो जहां से चला वो पूछ रहा है, तो यहां पर इसको उत्तर दक्षिण यहीं से मान लीजिए, तो उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, तो ये जो है तो ये पूरब हो गया, ये पश्चिम हो गया, ये तो मैं बता चुका हूं, और ये उत्तर दक्षिण, तो इसके बीच में है तो ये पूरब और दक्षिण हो जाएगा या दक्षिण पूरब। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो ये सी नंबर, दक्षिण पूरब की दिशा में अस्पताल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पांचवें प्रश्न को देखिए दोस्तों। पांचवा प्रश्न है आपका, दिए गए विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या को चुने। इस तरह के प्रश्न में भी आपको कुछ नहीं करना है, जोड़ के देखिए पहले आप, चार में अगर छह जोड़ते हैं तो दस हो जा रहा है हमारा, तो छह में क्या जोड़ें, अगर छह में फिर हम दस जोड़ के देखेंगे, सॉरी छह जोड़ के देखेंगे तो हमारा बारह हो जा रहा है, और बारह किसी ऑप्शन में नहीं है तो इस तरह से बना नहीं, बनेगा नहीं। तो ऐसा करते हैं हम चार का क्यू करते हैं, तो चार गुने चार गुने चार करते हैं तो चार चौक सोलह चौके चौसठ, चौसठ आ रहा है, और इसको छः और चार को अगर जोड़ दें तो हमारा दस आ जा रहा है। देखिए यहाँ पे आ गया दस आ गया दोस्तों। तो उसी तरह छः का क्यू करेंगे हम, छः का छः गुने छः गुने छः, तो इसका दो सौ सोलह आता है, और दो सौ सोलह का जोड़ दीजिए दो प्लस एक प्लस छः, तो हमारा कितना आ रहा है दो एक तीन और तीन और छः नौ। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो ए नंबर नौ होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर लें। चलिए छठे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों हम लोग। छठा प्रश्न है आपका, यदि नीले को हरा लिखा जाता है, हरे को लाल लिखा जाता है और लाल को पीला लिखा जाता है और पीले को काला लिखा जाता है और काला को सफेद लिखा जाता है, तो हल्दी का रंग कैसा होता है? इधर हम बस आपको टाइम मैनेज करना है, REASONING तो सभी से बनता है लेकिन बस आपको टाइम मैनेज करना है। इसलिए इसका क्या कीजिए, आप अंतिम जब भी इस तरह का प्रश्न आए, आए तो अंतिम लाइन पढ़िए। तो क्या पूछ रहा है आपको, हल्दी का रंग कैसा होता है? तो हल्दी का रंग कैसा होता है सभी को जानते हैं, पीला होता है। अब देखिए डायरेक्ट देखिए यहाँ, नीले को हरा, हरे को लाल, लाल को पीला कहा जाता है और पीले को क्या कहा जाता है, तो काला कहा जाता है। और हल्दी का रंग कैसा होता है, पीला, तो पीले को क्या कहा जाता है, तो पीले को हमारा काला कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, काला कहा जाता है। तो हल्दी रंग रंग कैसा होगा, तो काला होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब सातवें प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। सातवां प्रश्न है आपका, एक सुबह सूर्योदय के बाद रामू और सामू एक दूसरे के आमने सामने होकर बात कर रहे हैं। अगर रामू की परछाई सामू के ठीक बाईं ओर पड़ती है तो रामू का चेहरा किस दिशा में है? देखिए आप लोग सभी को जानते हैं कि सूरज पूरब में निकलता है, ये पूरब, ये पश्चिम, अभी मैं बता चुका हूं, ये उत्तर और ये दक्षिण। तो जब भी सूरज निकलेगा तो पूरब में निकलेगा, ये पूरब मान लीजिए, और एक दूसरे के सामने है। सूर्योदय के बाद रामू और सामू एक दूसरे के आमने सामने है, तो एक इधर से आ रहा होगा और एक इधर से जा रहा है, इसको हम रामू मान लेते हैं, रामू इधर सामू इसको मान लेते हैं। तो अगर रामू की परछाई सामू के ठीक दाईं ओर पड़े, तो रामू की परछाई जब इधर है रामू, तो सूरज की रोशनी ऐसे पड़ रहा है, तो इसका परछाई किधर बनेगा? तो इधर बनेगा। तो इसका रामू का परछाई सामू के बाएं साइड में बनेगा, यहां इधर बन रहा है, बाएं साइड में बन रहा है, तो रामू की परछाई सामू के ठीक बाईं ओर बन रहा है। तो रामू का चेहरा किधर है? तो रामू का चेहरा किधर है? तो रामू का चेहरा देखिए ये इधर है, यानी नीचे है, और नीचे क्या है? तो दक्षिण दिशा है। तो रामू का चेहरा किधर है? तो दक्षिण दिशा में है दोस्तों। जब भी इस तरह से प्रश्न आवे तो आप सूर्य अंदाजा लगाइए, पूरब इधर बैठाइए और इस तरह से उत्तर दक्षिण बैठाइएगा आप, नहीं तो आप गड़बड़ा जाइएगा। नहीं तो इस तरह से अगर बैठा दिए, पूरब पश्चिम बैठा दिए, तो आप आंसर आपका नहीं आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आठवें प्रश्न को देखते हैं हम लोग। एक मिनट दोस्तों, आठवां प्रश्न है। इस तरह के प्रश्न में अब थोड़ा सा फास्ट में कीजिए। प्लस को जोड़ को भागा कहा जाता है। देखिए यदि जोड़ का अर्थ भागा है, भागा अर्थ गुना है, गुना का अर्थ घटाव है और घटाव का अर्थ जोड़ है, तो सही मान क्या होगा? तो जोड़ को भागा कहा जाता है, भागा का अर्थ गुना है, भागा का अर्थ गुना है और गुना का अर्थ घटाव है, और यहाँ बोल रहा है घटाव का अर्थ जोड़ है, तो घटाव का अर्थ जोड़ है। अब देखिए इस पर बैठा दीजिए आप पंद्रह, भागा को क्या बोला जाता है? तो भागा को गुना बोला जाता है, यहाँ गुना लिख दिए पांच, और गुना को क्या बोला जाता है? तो गुना को घटाव बोला जाता है। देखिए यहाँ दिया हुआ है, तो गुना को घटाव बोला जाता है, और जोड़ को क्या बोला जाता है? तो जोड़ को भागा बोला जाता है।
और घटाव को क्या बोला जाता है? तो जोड़ बोला जाता है, ये तीन, और घटाव को जोड़ बोला जाता है। अब बोडमास आप लोग सभी को जानते होंगे, आप लोग तैयारी कर रहे होंगे तो जरूर जान रहे होंगे बोडमास। अब इसको हम क्या करते हैं, पंद्रह गुने पाँच घटाओ तीन से नौ में भागा दे देते, तीन आ जाएगा प्लस छः। अब क्या करेंगे, देखिए पंद्रह पचे पचहत्तर माइनस तीन प्लस छः। अब इसको हम जोड़ घटाव कर देंगे, पचहत्तर और तीन घटा दीजिए इसमें छः में, तो तीन बचेगा, तो पचहत्तर तीन अठहत्तर। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, तो अठहत्तर। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर। चलिए कुछ नहीं करना है दोस्तों, बस थोड़ा सा दिमाग लगाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नौवां प्रश्न है आपका, गौरैया दाना और रेशम का कीड़ा। तो यहां पर है गौरैया दाना खाती है, आप लोग सभी को जानते हैं। रेशम के कीड़ा क्या खाता है? मेपल खाता है, पाइन खाता है, मलबरी खाता है या सिल्क खाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सिल्क, मल सॉरी मलबरी हो जाएगा दोस्तों। रेशम का कीड़ा क्या खाता है? मलबरी। शहतूत को मलबरी बोला जाता है इंग्लिश में। इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, मलबरी दोस्तों। अब दसवें प्रश्न की ओर चलते हैं। दसवां प्रश्न है आपका, भारतीय संसद के संबंध में विषम शब्द का चयन करें। देखिए एक है बजट सत्र, बी में है ग्रीष्म सत्र, सी में है मानसून सत्र और डी में है शीतकालीन सत्र। इस तरह में आपको जानकारी रखनी पड़ेगी, अगर आप नहीं जानिएगा तो आपका आंसर गलत करके आइएगा और नंबर कट जाएगा दोस्तों। तो सत्र तीन होते हैं, एक है बजट सत्र होता है, मानसून सत्र होता है, शीतकालीन सत्र होता है। ये ग्रीष्मकालीन सत्र जो है, ग्रीष्म सत्र ये नहीं होता है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो बी नंबर, ग्रीष्म सत्र नहीं होता है। और बजट सत्र ये जो है फरवरी से फरवरी से मई के बीच होता है दोस्तों। उसके बाद आपका है मानसून सत्र, ये जुलाई से अगस्त के बीच होता है, जुलाई से अगस्त के बीच होता है। और शीतकालीन सत्र जो है सो नवंबर से दिसंबर के बीच होता है। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर कर दें दोस्तों। चलिए।